Hello friends, I am Dr. Amit Maheshwari, a business trainer, corporate trainer and motivational speaker. आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे business के उन महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में कि यदि उनमें से एक भी चीज़ मिस होती है तो कोई भी व्यक्ति business में सफलता हासिल नहीं कर सकता। और ये पांच बेसिक एंड इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स हैं। नंबर वन, vision. आपके business में क्या vision को लेकर आप चल रहे हैं, क्या vision आप अचीव करना चाहते हैं, इसके बारे में आपको जरूर पता होना चाहिए। And the second most important thing, skills. आपको उस business से रिलेटेड किस तरह की skills की Requirement है, चाहे वो आप खुद जनरेट करें या आपके एम्प्लॉयज़ के अंदर वो स्किल होनी चाहिए। And the next important thing, initiative. क्या आप उन चीज़ों को हासिल करने के लिए initiative लेने के लिए तैयार हैं, पहल भावना करने के लिए तैयार हैं। नेक्स्ट, resources. उस business को सक्सेसफुली रन करने के लिए कौन-कौन से resources रिक्वायर्ड हैं, like finance, advertisement, marketing, sales, promotion, branding. और जब एक्सपेंशन पर आप जाएं तो कौन सा फॉर्मूला आपके business में इंप्लीमेंट होता है, मतलब you can grow your business by the business system of making of dealer, distributor, franchisee, super stockist. कौन सा ऐसा फार्मूला है जिससे आप बहुत तेजी से प्रोग्रेस हासिल कर सकते हैं। एंड द action plan, आप किस तरीके से अपने business के लिए एक्शन लेंगे, क्या प्लान आप डिजाइन करेंगे और आपका road map क्या होगा, आप क्या-क्या initiative लेकर अपने resources का इस्तेमाल करके अपने vision को अचीव करेंगे। And the second most important thing of action plan कि आपका लॉन्ग टर्म vision क्या होगा। आप लंबे समय में, मतलब तीन से पांच वर्ष के समय में किस action plan के तहत अपने business में प्रोग्रेस करेंगे। यदि ये सारी चीजें ठीक तरीके से डिजाइंड हैं तभी आप अपने business में बहुत अधिक सफलता हासिल कर सकते हैं और एक successful business model को रन कर सकते हैं। आज हम देखते हैं कि इन पांच एलिमेंट्स में से अगर एक भी एलिमेंट मिस होता है तो उसका प्रभाव business पर क्या पड़ने वाला है। मान लीजिए आप जो business करने जा रहे हैं उससे रिलेटेड skills आपके अंदर है, initiative लेने के लिए आप तैयार हैं, resources आपके पास हैं, action plan भी आपका तैयार है, लेकिन आपके पास जो चीज मिसिंग है वो है आपके business का vision. आप अपने business model को रन करने में हमेशा कंफ्यूज रहेंगे, इसीलिए vision होना बहुत महत्वपूर्ण है। तो लेते हैं दूसरा केस, business को आप सक्सेसफुली रन करना चाहते हैं, आपके पास उससे रिलेटेड एक बेहतरीन vision है, initiative लेने के लिए आप तैयार हैं, उससे संबंधित सारे resources आपके पास हैं, action plan आपका तैयार है, लेकिन कमी है skills की। अगर आपके पास सारे एलिमेंट्स हैं लेकिन स्किल आपके पास नहीं है, तब भी आपको business में सफलता नहीं मिलने वाली। उससे रिलेटेड एंग्जाइटी आपको होना शुरू हो जाएगी, आप business में घबराने लगेंगे। तो आइए समझते हैं तीसरा केस, जहां पर इन पांचों एलिमेंट्स में से यदि एक एलिमेंट मिस हो जाए तो उसका प्रभाव आपके business पर क्या होता है। तो मान लीजिए जिस business model को आप सक्सेसफुली रन करना चाहते हैं उससे रिलेटेड vision आपके पास है, उससे रिलेटेड स्किल या स्किल्ड फोर्स आपके पास है, आपके पास अच्छे resources हैं जिनका इस्तेमाल करके आप अपने business को बहुत अधिक बुलंदियों तक ले जा सकते हैं। Action plan and road map आपने तैयार किया हुआ है कि किस तरह से हम अपने business को एक्शन में इंप्लीमेंट करेंगे, और कमी है तो उस initiative की जिसको लेने के लिए आप देरी कर रहे हैं या जिसके लेने के लिए आपके मन में कोई प्रश्न है, तो ऐसे केस में आपका business रेजिस्टेंस हो जाएगा, वो बहुत लंबे समय के लिए खिंच जाएगा। मतलब जो target आप अचीव करना चाहते हैं उसमें ये निर्धारण नहीं हो पाएगा कि कितनी समय अवधि में, कितनी फिक्स ड्यूरेशन में आपको उस target को अचीव करना है और आप business में सफलता हासिल नहीं कर पाएंगे। तो अब जो चौथा केस हम लोग समझने जा रहे हैं उसमें एक कंपोनेंट मिस होने पर आपके business पर क्या प्रभाव पड़ता है, इसको समझते हैं। मान लीजिए आपके पास business का गुड vision है, स्किल्ड फोर्स आपके पास है, initiative लेने के लिए आप तैयार हैं, action plan आपका रेडी है, लेकिन यहां मिसिंग है तो आपके resources की, वो resources आपके पास नहीं है जिससे आप उस business को रियल business फॉर्म में इंप्लीमेंट कर सकते हैं। तो ऐसे केस में आपको फ्रस्ट्रेशन होगी और इस फ्रस्ट्रेशन से बचने के लिए आपको फॉलो करना होगा कि किस तरह से हम उन resources को जनरेट करें। वो resources कुछ भी हो सकते हैं, fund से रिलेटेड resources, capital से रिलेटेड resources, loan से related resources, raw material purchase करने से रिलेटेड resources, कोई भी ऐसे रिसोर्स जिससे आप उस business को रन कर सकते हैं, लेकिन वो आपके पास नहीं है, तो आपको हमेशा फ्रस्ट्रेशन का सामना करना पड़ेगा। And the next and last case, ऐसा केस जिस कंडीशन में आप business को कभी शुरू ही नहीं कर पाएंगे। क्या-क्या एलिमेंट आपके पास हैं और केवल एक चीज़ मिस होने की वजह से आप अपने स्टेप को फर्दर नहीं ले पाएंगे। मान लीजिए उस business से रिलेटेड एक गुड vision आपके पास है, स्किल्ड man force आपके पास है, initiative लेने के लिए आप तैयार हैं, resources आपके पास हैं, लेकिन action plan की कमी है। जब तक आप एक्शन नहीं करेंगे तब तक कोई रिएक्शन नहीं होगा। इस केस में आपका business फेल टू स्टार्ट होगा, आप कभी भी business start नहीं कर पाएंगे। इसीलिए फ्रेंड्स, अगर आप business में बहुत अधिक सफलता हासिल करना चाहते हैं तो आपके पास ये पांच कंपोनेंट्स होना बहुत जरूरी है। एक बार दोबारा ध्यान से समझते हैं। नंबर वन, vision. आपके business का vision क्या है? skills, क्या आपके पास स्किल work force है, man force है? अगर नहीं तो किन resources के जरिए वो आपको मिल सकती है, इस पर आपको फोकस करना होगा। क्या आप initiative लेने के लिए तैयार हैं? क्या आप पहल करने के लिए तैयार हैं? क्या आपकी टीम इस तरह की है जो आपके business के success model के लिए हर तरह से initiative लेने के लिए तैयार है? क्या resources आपके पास हैं? यदि resources नहीं है तो किस तरह से आप अपने resources को इकट्ठा करके एक successful business model तैयार करेंगे? और क्या इन सभी के साथ साथ आपके पास action plan है तो आप आसानी से इन चीज़ों को सक्सेसफुली हासिल कर सकते हैं।
अगर ये पांचों एलिमेंट्स आपके पास हैं तो आप एक successful business model को आसानी से रन कर सकते हैं, आपको सफलता हासिल होगी। Business से रिलेटेड आपके मन में कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर आप हमें ज़रूर बताएं। ये वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन आपके फ्रेंड सर्कल में ज़रूर शेयर करें, क्योंकि आपका एक शेयर किसी व्यक्ति के जीवन में, किसी व्यक्ति के business में और इंडियन इकोनॉमी में बहुत बड़ा परिवर्तन ला सकता है। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।
ये है मेरा नया दोस्त जो मुझे लेटेस्ट ज्वेलरी की शॉपिंग करवाता है। और मेरा ही नहीं, हम सबका नया दोस्त, माय आभूषण ऐप।
अब आपके विश्वसनीय जूलर आपके मोबाइल में प्योरिटी की surety with best prices and best offers. अभी डाउनलोड करें ऐप माय आभूषण।